साथियो नमशकार मैं शालिनी वर्मा सक्का स्वागत करती हूँ बहुत सारे switch words आपको अब तक बताए हैं आज आपको एक और प्यारा सा switch word बताने जा रही हूँ switch word है plethora plethora switch word को आप कब chant करेंगे और इसके क्या benefit होंगे मैं ये आज आज आपको बताऊगी plethora के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है एक बार फिर से बता रही हूँ जब भी जीवन में कोई चीज आपको ऐसी चाहिए कि overflow हो जाए तब आप plethora को chant करेंगे समझ में नहीं आया क्या overflow हो जाए कोई भी चीज overflow हो जाए इतना पैसा हमारे पास है लेकिन हम चाहते और आ जाए तो आपको plethora chant करना होगा यानि कि कोई चीज इतनी तो है हमारे पास की हमारी जरूरत उससे पूरी हो रही है पर हम चाहते हैं कि हमको और मिल जाए जिससे और हमारे पास बचा रहे खर्च भी कर ले फिर भी बचा रहे तो overflow of money जब भी चाहिए हो तो आप chant करेंगे plethora, plethora, plethora plethora के साथ में आप चाहें तो count to जोड भी सकते हैं पर switch words के लिए एक चीज बताऊ कभी ये ना सोचें कि बहुत सारे words से जोडने से आपको result अच्छा मिलता है ऐसा नहीं होता है switch word अगर आपने intention ये रखा है कि plethora यानि पैसा मुझे और मिल जाए तो वो plethora जो word है ना वो उसी form में काम करेगा तो आप अखेला plethora भी chant करेंगे तब भी आपके लिए चलेगा पर अगर मन आपका करता है तो आप count भी इसमें जोड सकते है कि plethora तो साथ में count यानि plethora यानि overflow हो जाए count यानि money तो यानि money का overflow हो जाए तो plethora switch word हुआ overflow करने के लिए पैसो का overflow जितना है उससे और ज़्यादा इश्वर हमको और दे दो थोड़ा है थोड़े की और जरूरत है तब आपका वर्ड होगा plethora अगर unexpected कुछ चाहते हैं तब याप plethora को chant कर सकते हैं मतलब कहीं आप stuck हो गए हैं आप चाहते हैं कुछ ऐसा unexpected हो जाए कुछ हो जाए कि मेरा ये काम निकल जाए मतलब कहीं से उमीद तो नहीं है लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरा ये काम हो जाए किसी भी तरह तब भी आपका वर्ड है plethora plethora को आप chant करेंगे जब भी जीवन में कुछ unexpected की जरूरत हो unexpected plethora को हम ज़्यादा तर जो होते हैं finances के point of view से हम ज़्यादा यूज करते है plethora यानि finances के छेतर में पैसों के छेतर में कुछ और नया हो जाए कुछ ऐसा हो जाए कि मेरा ये काम निकल जाए मैं ये plot खरीदना चाहता हूँ लेकि मेरे पास इतने पैसे नहीं है प्लेथोरा तो आपका word होगा plethora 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 आप यहां पर भी चाहें तो count जोड ही सकते plethora count भी साथ में आप जोड सकते अदरवास प्लेथोरा अपने आप में complete है पर count जोडने से पैसों को और वजन मिल जाता है तो यह हो गया plethora count जब कुछ unexpected पैसे की जरूरत हो रही हो इसके अलावा life में luxury जब चाहिए हो हम चाहते हैं life में abundance आजाए लगजरी आजाए काम तो सबके चलते ही है रोटी तो सबको ही मिल रही होती है लेकिन कुछ इतना आजाए कि खुद खा भी सके और कुछ save करके भी रख पाएं कुछ हमारा bank balance भी हो कुछ अच्छी गाड़ी भी होनी चाहिए तो जब ऐसी ख्वाईश हो तब भी chant कर सकते हैं प्लेथोरा life में prosperity और abundance को जब बढ़ाना चाहते हो और ज़्यादा attract करना चाहते हो तब आपका word होता है प्लेथोरा तो ये तीन situation है जिसमें आप प्लेथोरा को chant कर सकते हैं जब भी आप चाहते हो पैसों का overflow हो जाए प्लेथोरा आपका word हो गया जब भी आप चाहते हो कुछ unexpected पैसा मिल जाए प्लेथोरा आपका word हो गया जब भी आप चाहते हों कि मेरी life में abundance बढ़ जाए, prosperity बढ़ जाए, मैं और ज़्यादा सम्रद्ध हो जाऊं तो आपका word है plethora, तो इन तीन situations में आप इस plethora word को chant कर सकते हैं, साथ में count भी जोड़ेंगे तो और अच्छा है, plethora count अपने आप में एक complete सा दिखने लगता है, क उम्मीद करती हूँ, आज का word आपको अच्छा लगा होगा, और आप सभी इस्तेमाल करेंगे, बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं, कैसे use करें, जो भी switch word हो, उसको मन में जाप करते रहना होता है, जैसे कि हम हिंदी मंत्रों का जाप करते हैं, ऐसे ही recite करते रहना होता कहां से आएगा, कहां से आएगा, तो universe भी confused है, कहां से दें, उसको खुद नहीं पता, पर जब आप positive attitude के साथ कुछ बोलना शुरू करते हैं, कि ये चाहिए, ये चाहिए, पैसा, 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 तो universe को पता है, पैसा चाहिए, कोई negative आपने नहीं सोचा, तो switch word भी, आपके mind को आपके brain को program कर रहे होते हैं, जब आप उसको दिन रात उमन में recite करते हैं, इसी लिए हमको उससे result मिलता है, तो ये हो गया अपने थोरा word, उम्मीद करती हूँ, आप सभी लोग chant करके इसके benefit उठाएंगे, अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए थेंक यू, नमस्ते